बाई आज मैं आप लोगों जो फोन दिखा रहा हूँ ना ये फोन का ना एक अलगी फैन बेस बना पड़ा है लिटरली कामरा सेटप में तगड़ा आ रहा था, डिजाइन में तगड़ा था, कुछ इंटरेस्टिंग इनोवेशन थी, प्रोसेसर तगड़ा था कैमरा भी अपने लेवल पर सही काम करता था, और प्राइजिंग में भी काफी जादा सही है और ये फोन है लिटरली मैं तीन साल बाद रिव्यू करने जा रहा हूँ, रेडमी के ट्वेंटी प्रो, लिटरली ये काफी जादा पॉपिलर रहा है अपने टाइम पे, और लिटरली इस टाइम पर भी हम लोग कंपार करने जाएंगे इस तरीकी की बिल्ड हो गई, डिज जाइन हो गया, और ओर ओरल स्पेक्स वगेरा प्राइसिंग के अकॉर्डिंग भाई कोई नहीं दे रहा है, लिटरली कोई नहीं दे रहा है, 3.5 mm जैक का गड़ा भी बिल रहा है, वरना आज के टाइम पे सब कुछ उड़ा के रखा हुआ है, क्या स्टिल 23 में लेना एक सह पर यह बढ़ने पर दे रहा है, जाहें नू लेना है, स्टिल 23 में बेस्ट पड़े गा, यह फोन को मैं न अफ्लाइन मार्केट से जाके पर्चेस किया है, लिटर अमिर को भाई यह फोन में उठाउंग ज़रू, जोरू, अनली एक फोन मिला, भॉक्स मिला, चार्जर और कुछ नहीं था दुकन वाला 11000 बोल रहा था बड़ भाइब के भाई ने खीच खाच के साड़े नौजार तक लेकर आया मेरे पास यह रेड वाला है इसमें ब्लू भी आता था यह थोड़ा सा फाइरी अनिमेशन जैसे कह सकते हो दिखने मिलता और इसकी ग्लास बेक अगर द के कंडिशन मिला और सबसे ज्यादा इंट्रस्टिंग बात कि इसका फ्रेंट क्याम कर रहा है कि नहीं चालू यह आ गया वापस अंदर और बाहर और इसके साथ में जो साइड में लाइट है ना वो भी एक्टम प्रॉपर तरीके से वक कर रही है अंदर बाहर और बाहर अं यह वापस ट्राय करते है यहां चले जाता है बहुत पास से अंदर चला गया और यह तो न्यू भी नहीं है लिटर ली पता नहीं कितने हाथों से लगकर मेरे हाथ में आया हुआ हूआ हूगा तो मैंने आ अफ्लैन मार्केट पे बहुत लोगों को देखा है फोन खरीते हू लोगों को यह मतलब नहीं होता कि क्या है क्या है क्या नहीं है वह कुछ मतलब नहीं है और इससे बहुत जादा इंट्रेस्टिंग बात है कि इसका फ्रेम है वह एलूमिनियम फ्रेम आता है वरना आज के टाइम पे 30-30,000 की फोन में भी मैं बोलू हो ना जैसे कि Redmi 12 Pro Plus हो गय स्कैनर आ रहे हैं तो आप लग देख रहे हो कि तीन साल में मार्केट मेरे को नहीं लगता उपर गया है खास करके रेडिमी के मामले में कॉस्ट करके पीछे आ गए और एकदम परफेक्ट साइस का फोन है मेरा तो परस्नली फेवरेट है क्या सकते हो स्नापड्रेगर 855 वाला प्रॉसस रहाता है और UFS 2.1 की स्टोरिज इसके अंदर आती थी एंट्रू बैंचमार्ग आज के टाइम पर मैंने इससे ट्राय आउट करके देखे बाई और लिटरली 5,20,000 प्लस का स्कोर इसने टच कर रहा है बहुत साथ अच्छे स्कोर है इस मैं ध्यान रखते हुआ है 30,000 की पाहित नहीं कर रहा हूँ अभी 87% का CP total score आता है उसके बाद मैं मैक्स जिप स्कोर हो गया 191 lakhs है और एवरेज भी 176 है जो काफी जादा अच्छे निकल कर आते हैं और मैंने इसे नॉर्मल इंवार्मेंट में ही चेक करा है पहले बता देत कास एप्लिकेशन आराम से चल जाएंगे बिना किसी टेंचन आराम से मखन मस्त स्मूथ तरीके से चला सकते हो और हां दोस्तों अगर यह डीटेल वीडियो जो हम लोग ऐसी वीडियो करते हैं आपको पसंद आती है ने तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करो और साथ साथ में इस वीडियो पर हम लोग क्या कर रहे हैं 400 कॉमेंट का लाइक रखते हैं 400 की 400 कॉमेंट से मस्तों मैं हाट दूँगा तो फड़ा फट अपने कॉमेंट अपने प्यारे प्यारे थाट्स दे देना भाई और हां आजकल नयास कैम भी चालू है कॉमेंट के अंदर मेर याने के ऑल ग्राफिक्स पे 60FS की गेमिंग बहुत ही प्यारी तरीकी से आप लोग इस डिवाइस के अंदर कर सकते हो वाने गेमिंग करके देखिए और टीडेम पर जो 60FS आपको नहीं विलेगी मैक्स तर्टी एफपेस गलती से कर सकते हो उससे ज्यादा कुछ नहीं कर पा गेमिंग पर्फॉर्मेंस आपको नहीं निकाल के देंगे बाकी हाँ पर इसका गेमिंग टेस अलग से देखना है डेडिकेटर आजके टाइम के इसाब से तो उसका वीडियो गेमिंग पार्ट्स आला पर लाइफ कर दूगा तो वो वीडियो आपको आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में देखने मिल जाएगी 4000 mh की बैटरी है और बॉक्स में 27 वाट का चार्जर है बट यह सपोर्ड करता है 18 वाट हाला कि चार्जर मिले नहीं मिले वो डाउट है मुझे तो नहीं मिला तेड़ घंटे के अंदर आपका फोन पूरा 100% चार्ज करवा देग और NFC तो नहीं आता है इसके अंदर बागी in display fingerprint scanner है जैसे मैंने बता है अच्छी तरीके से काम करता है बिना किसी attention बिना किसी headache है और हाँ offline phone लेने का भी जाते हो ना इस तरीके के second hand phone दो चीज का ध्यानक ना कहीं side के जो frames है वो change तो नहीं किया हुए है back panel तो change नहीं किया जो brand new display होता तो वो भी बता देता कि यह brand new display और इसकी जो display size है ना भाई मेरी personal favorite है 6.3 inches की ना ही बड़ा ना ही छोटा एकदम प्रॉपर compact size का मैं कहा सकता हूँ और इसमें na amolet display आती है भाई 120 hertz वगेरा कुछ नहीं था उस टाइम पे उस टाइम पे मस्त 60 hertz मिला करता था तो समसे ऐसा snappy तरीके से आगे फिछे नहीं होता है तो बाकी HDR10 का भी display तो Netflix पर चेक आउट कर रहा था और वहां पर HDR का content भी देखने में अच्छा लग रहा है भाई और साथ में इस पर रहना single speaker आता है अगर output सो ना हो आप लोगों को ना वन मौर रिमेक्स ब्रो इंडी हाउस यूट्यूब पे single speaker के साथ से बोलोगा काफी अच्छा है dual तो नहीं आता था अभी नहीं आता बड़ एक टाइम पे आपको 3.5 mm jack भी मिल जाता है तो कुछ तो खोना था कुछ मिल चुका है और रही बात software बगरा को लेकर रहना तो य Android 11 पे work कर रहा है और हां इसमें Android 12 का support update वगरा कुछ नहीं आया है और last update भी जो आई थी ने इसके अंदर June 21 को उसके बाद में कोई ऐसे security patches वगरा latest तो नहीं आया है तो यह phone है ना मतलब बस 11 पर टक के रह गया और जो मैं बलूंगा इसके लिए भाई बहुत positive चीज़े update न बंदोने वाला भाई यह तो मखन चलेगा आपका तो चला लो और इसकी जो haptics है ना भाई वह ऐसा घर घर वाली आती है मेरे हिसाप से तो premium तो कम लगती है भी घर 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 ऐसा चलते है असा vibration बहुत ठोक ठोक के मार रहा है इसका जो एक wallpaper animation आता है ना literally वो देखो बाई unlock करेंगे एक smooth animation के साथ में बागी देखो इसका जो camera setup आज के टाइम पे 300,000 में बहुत rare देखने मिलेगा main 48 MP का camera है दूसरा 13 MP का ultra wide है वरना आज के टाइम पे 8 8 MP के ultra wide दे रहे लोग और 8 MP का telephoto lens आता है selfie में जो है जो आपको popop आली मिलती है वो 20 megapixel की है और इसमें laser autofocus मिलता है भाई at the end बोलूँगा camera की जो main photos अगर आप देखोगे न अगर मैं 10,000 से भी judge करूँ न तो भाई मुझे तो अच्छा लगा है low light में भी अच्छी detail निकालने देता है अच्छी तरीके से और जो telephoto lens है portrait वगरा में use होता है तो वहाँ पर भी अच्छे से काम हो जाता है आपका काफी सही है और यह video recording 1080p at 30fps front facing pop-up camera से खीच रहें तो इस तरीके से कुछ quality है माइक का भी idea आपको मिल जाएगा किस तरीके से ओडियो की निकाल के दे रहें आप लोग को देखना पड़ेगा कि आपके सामने जो device है वो कैसा है क्या है मैं तो बहुत देख डाक के लेकर आया हूँ बाकी कौन से phone का video देखना है comment करने ज़रू बता देना हम लोगो buy करके लेकर आएंगे second market से बहुत सारे phone पड़े है उदर literally उठाने के लिए बहुत स और जैसे का start के 400 कमेंट्स को मसते में हाट वगरा दूँगा तो फड़ा फट comment भी कर देना और spam comments से बचना उनको report वगरा कर देना तो बाकी मिलेंगे और interesting videos में तो अभी के लिए take care टड़ा बाबाए जैहे